भक्तों से बातचीत आपने सुनी, उनके अनुभव भी आपने सुने। अब आपको लेकर चलते हैं उस शख्सियत के पास जिनके पूर्वज गोविंद देव जी को जयपुर लेकर आए और लाखों भक्तों को गोविंद की भक्ति में रमने का एक अवसर दिया। तो चलिए मेरे साथ। और अब हम आ गए हैं उस शख्सियत के पास जिनके पूर्वजों ने गोविंद देव जी को जयपुर में वो लेकर आए और हज़ारों भक्त रोज़ाना गोविंद के दर्शन करते हैं। जी हाँ, आपसे मुलाकात करवाते हैं। हमारे साथ में हैं सांसद दिया कुमारी जी। दिया जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी धन्यवाद बहुत बहुत।
दिया जी, हज़ारों की तादाद में रोज़ाना भक्त गोविंद के दर्शन करने के लिए आते हैं। कई भक्त ऐसे हैं जिनकी सुबह की शुरुआत भी गोविंद के दर्शन से ही होती है, लेकिन बहुत से भक्तों को ये नहीं पता कि गोविंद कब शहर में आए, कौन लाया, कैसे उनको लाया गया। तो हमारे भक्तों को थोड़ा सा इसके बारे में जानकारी दीजिए।
जी बिल्कुल, गोविंद देव जी को पहले तो क्या है कि राजा मान सिंह जी प्रथम ने गोविंद देव जी की स्थापना वृंदावन में की थी। वृंदावन में मंदिर था और उसके बाद जब औरंगज़ेब के समय सभी वो जो मंदिर तोड़े जा रहे थे और मूर्तियों को डिस्ट्रॉय किया जा रहा था, उस समय जय सिंह जी उनको जानकारी मिली और वो उस समय फिर गोविंद देव जी को जयपुर ले आए और सबसे पहले कनक कनक वृंदावन में उनको स्थापित किया गया। उसके बाद उनको यहाँ जब जयपुर, उस समय जयपुर बसाया जा रहा था, जयपुर का निर्माण हो रहा था, फिर उनको जयपुर लेके आए। जयपुर जब लेके आए तो सबसे पहले उनको जहाँ पर अभी सिटी पैलेस है वहाँ पर उनको स्थापित किया।
जी।
लेकिन फिर उनको सपने में आया कि नहीं, मुझे यहाँ नहीं, मुझे वहाँ जाना है जहाँ पर अ, उन्होंने कहा कि नहीं, ये मुझे यहाँ रखोगे क्या, इस तरह का सपना है। फिर जहाँ पर जो सिटी पैलेस पैलेस बन रहा था वहाँ पर उन्होंने उनको वहाँ पर स्थापित होना था, सपने में उनको ये आया।
जी। जी।
फिर अ, उनको जहाँ पैलेस बन रहा था वहाँ पर गोविंद देव जी की स्थापना हुई और पैलेस को बदला गया और पैलेस को यहाँ बनाया गया।
जी।
पहले ये उल्टा होने वाला था, लेकिन फिर तो आज जहाँ हमारे गोविंद देव जी हैं, हमारे आराध्य देव हैं, हम उनको हमारा जयपुर का राजा मानते हैं, मानते आए हैं उस समय से लेके अभी तक।
जी।
और फिर जय सिंह जी ने एक मोहर भी निकाली जिसमें लिखा था कि गोविंद देव जी चरण सवाई जय सिंह शरण, जिसका मतलब है कि मैं आपके हमेशा चरणों में हूँ, पूरा परिवार आपके चरणों में है और आप यहाँ के राजा हैं और हम आपके दीवान हैं।
जी। हम्म। जी। जी।
जी।
गोविंद देव जी की वो कोई खास बातें जो भक्तों को नहीं मालूम, क्योंकि हाँ, हज़ारों की तादाद में भक्त यहाँ पर पहुँचते हैं और हाँ, सात झांकियों के भी दर्शन करते हैं, वो कुछ खास बातें जो अभी तक भक्तों को नहीं मालूम।
जी, एक तो गोविंद देव जी का क्या ठिकाने का दर्जा भी दिया गया था, जो आम वैसे मंदिरों को नहीं दिया जाता, तो उसका प्रॉपर रिकॉर्ड भी है कि वो ठिकाना गोविंद देव जी कहलाता।
जी। जी।
और झांकियों की जहाँ तक बात करेंगे तो हर त्यौहार में, हर मौसम में झांकियाँ होती हैं। आपने देखा है बहुत अच्छा श्रृंगार भी होता है गोविंद देव जी का। और बहुत ही मेरे लिए तो बहुत गर्व की बात है, सौभाग्य की बात है कि मेरा बिल्कुल जहाँ मैं रहती हूँ वहाँ से मुझे साक्षात दर्शन होते हैं गोविंद देव जी के।
जी।
तो बहुत ये भी एक मेरे लिए बहुत बड़ी बात है ये। और आप बिल्कुल गोविंद देव जी तो हमारे लिए तो आ, कोई भी अच्छा काम हम लोग करते हैं तो सबसे पहले गोविंद देव जी का ध्यान करते हैं, दर्शन करते हैं, उसके बाद ही उसकी शुरुआत करते हैं।
जी।
और यहाँ पर जयपुर में सभी के अंदर इतनी श्रद्धा है गोविंद देव जी के प्रति, तो मतलब कोई भी जयपुरवासी ऐसा नहीं होगा जो गोविंद देव जी के मतलब दर्शन नहीं करता होगा। कम से कम रोज़ाना नहीं तो कम से कम हर हफ्ते या महीने में एक बार तो हम लोग करते ही हैं। हमारे मन में गोविंद देव जी हैं और हर चीज़ हम लोग गोविंद देव जी के बाद ही हम लोग उनको सोच के, उनको ध्यान करके, उनकी पूजा अर्चना करके ही हम लोग शुरुआत करते हैं। तो हमारे लिए तो सब कुछ गोविंद देव जी हैं।
जी। जी।
और हमारे तो परिवार के मुखिया, जयपुर के मुखिया, पूरे सभी कुछ हमारे लिए तो गोविंद देव जी हैं।
जी, निश्चित तौर पर गोविंद देव जी ही सब कुछ है। गोविंद देव जी और राज परिवार का क्या रिश्ता है, कौन-कौन सी परंपराएं राज परिवार है वो जो निभा रहा है?
देखिए, जैसा कि मैंने बताया कि सबसे पहले हमारा कोई भी जैसे ही कोई अच्छा कार्य होने जा रहा होता है तो सबसे पहले गोविंद देव जी की पूजा अर्चना होती है, उसके बाद ही कार्य होता है। और जैसा कि राजा हमने माना उनको, तो जो अपने जो अपने आपने देखा होगा पैलेस के ऊपर चंद्रमहल जो बिल्डिंग है, उसके ऊपर भी पैलेस के ऊपर जो झंडा है, जो फ्लैग है, वो गोविंद देव जी का है।
जी।
और जो महाराजा है उनका फ्लैग उससे नीचे लगता है।
जी।
तो सबसे पहले जो झंडा हमेशा लगा हुआ रहता है पैलेस में वो गोविंद देव जी का झंडा होता है। तो हमारे तो महाराजा वही हैं, राजा वही हैं।
जी। जी।
तो ये भी एक बात है जो बिल्कुल परिवार से कनेक्टेड है। और बिल्कुल मतलब मैं आपको क्या बोलूँ, सभी चीज़ें वही हैं। और कभी-कभी तो मन करता है कि रोज़ दर्शन करने जाऊँ, लेकिन वो समय नहीं मिलता।
जी।
कभी अगर समय मिलेगा तो वो भी मैं करने का प्रयास करूँगी।
जी।
लेकिन मन में कभी भी अगर कोई भी ऐसी बात होती है, नेगेटिविटी आती है, तो सबसे पहले गोविंद देव जी का ध्यान और गोविंद देव जी के दर्शन करते हैं, तो वो भी चीज़ अंदर से थोड़ा सा महसूस ये होता है कि एक पॉजिटिव फीलिंग आती है। और मुझे लगता है पूरे जयपुर में सभी को ही आती होगी।
जी। जी।
और जब गोविंद देव जी की बस कृपा रहे पूरे जयपुर पे, वही सबसे बड़ी बात है हम लोगों के लिए।
जी। जी, निश्चित तौर पर कृपा बनी रहे, क्योंकि पूरा जयपुर जन्माष्टमी का पर्व मना रहा है।
जी।
ऐसे में राज परिवार भी निश्चित तौर पर जन्माष्टमी का पर्व मना रहा है। कोई ऐसी जन्माष्टमी पर राजघराने की तरफ से कोई ऐसी कोई परंपरा विशेष जो कुछ किया जाता है गोविंद दरबार में?
देखिए, वो गोविंद देव जी के जैसे जन्माष्टमी पे दर्शन के समय रात को 12 बजे पूजा अभिषेक पे हम लोग होते ही हैं।
जी।
उसके बाद अगले दिन भी नंद उत्सव पे भी प्रयास करते हैं, अगर हम में से कोई यहाँ होता है जयपुर में तो उसमें भी हम लोग बिल्कुल भाग लेते हैं।
जी।
बाकी जो भी कोई त्यौहार होता है, कुछ भी होता है, तो सबसे पहले गोविंद देव जी के दर्शन करने के बाद ही कोई घर में अगर बड़ा काम हो रहा होता है, अच्छा काम हो रहा होता है, तो सबसे पहले गोविंद देव जी के ही हम लोग आशीर्वाद लेते हैं, उनको सबसे पहले निमंत्रण देते हैं, उनकी पूजा करते हैं, उसके बाद ही अच्छा काम करते हैं।
जी। जी।
जी।
और साल में ऐसी कौन से दिन हैं, वो कौन से दिन हैं जब विशेष तौर पर राज परिवार की पोशाक, चढ़ावा, भोग गोविंद देव जी को धारण करवाया जाता है या खिलाया जाता है?
ऐसा कोई पर्टिकुलर दिन तो नहीं है, लेकिन जैसे आपने देखा होगा कि तीज पे जो पोशाक है गोविंद देव जी भी लहरिया धारण करते हैं, दिवाली पे भी वो नेवी ब्लू और ऐसी धारण करते हैं, तो वो भी सब, वो भी हमारा परिवार भी वैसी ही पोशाक धारण करता है फिर, क्योंकि वो गोविंद देव जी पे होती, उनके जो भी पोशाक होती है वही पोशाक हमारे यहाँ परिवार की भी वही जो ऑफिशियल पोशाक है वही होती है।
जी।
क्योंकि आपने देखा होगा दिवाली पे भी शायद ब्लू ही पहनाते हैं गोविंद देव जी को, तो हमारे यहाँ पर भी ब्लू ही धारण होती है, लहरिया तीज पे होती है उनकी, फागणिया होती है होली पे गोविंद देव जी के धारण, तो वही।
जी। जी।
और अब यहाँ जो एक प्रसाद होता है जो गोविंद देव जी से रोज़ सुबह राजभोग आता है, वो एक अलग ही राजभोग पैलेस में आता है जो शायद <laughs> वहाँ अवेलेबल नहीं होता है, लेकिन पहले से परंपरा है कि वो अलग से प्रसाद सबसे पहले सुबह का सबसे पहले यहाँ पर आता है। जी, तो वो भी बहुत बड़ी बात है कि वो अलग स्पेशल प्रसाद पैलेस में सबसे पहले आता है, क्योंकि हमारे तो मुखिया वही हैं, तो वो तो सबसे पहले उनका तो एक मेरे लिए तो एक मतलब हर चीज़ गोविंद देव जी के ध्यान के बाद ही मैं करती हूँ, और कभी भी कन्फ्यूजन दिमाग में होता है तो सबसे पहले वो मैं गोविंद देव जी का ध्यान करती हूँ, उनके बारे में सोचती हूँ, मतलब बहुत शक्ति मिलती है मुझे, मन को शांति भी मिलती है।
जी। हाँ।
तो ये जी।
जी। और जिस समय विग्रह जयपुर आए उस समय क्या हालात थे और किस तरह से सुरक्षित उन्हें स्थापित करवाया गया?
जी, उस समय तो आपने आप सभी हम सभी को पता है कि मुग़ल शासन था और औरंगज़ेब जिस तरह से मूर्तियों को बिल्कुल ही डिस्ट्रॉय कर रहे थे, तो बहुत कठिन परिस्थितियों में गोविंद देव जी को यहाँ लेके आए जयसिंह जी, और फिर स्थापित करना भी आसान नहीं था, लेकिन उन्होंने किया। हमारे हिंदू धर्म के लिए बहुत कुछ जयसिंह जी ने उस समय किया, बहुत सारे मंदिर हैं जिनकी स्थापना की, लेकिन विशेषकर गोविंद देव जी को वृंदावन से लाने का जो काम किया वो मैं मानती हूँ बहुत बड़ा काम किया है। और मुझे लगता नहीं कि बहुत आसान हुआ होगा, क्योंकि उसके बाद औरंगज़ेब और भी कुछ घटनाएं ऐसी हुई और और ये इसके वजह से भी औरंगज़ेब बहुत ज़्यादा फिर हम लोगों से दूरियां बहुत ज़्यादा बढ़ गई, और फिर वो पूरा हिस्ट्री में सब कुछ है ही।
जी। जी।
जी।
निश्चित तौर पर मंदिर निर्माण की भी बात करना ज़रूरी है क्योंकि बहुत से भक्तों को इस बारे में जानकारी नहीं है। मंदिर निर्माण में किस शैली का प्रयोग हुआ और कितने दिन में ये बनकर तैयार हुआ, ये भी आप हमारे दर्शकों को बताएं।
इसके बारे में वैसे मैं बहुत ज़्यादा नहीं जानती, लेकिन समय काफ़ी लगा, क्योंकि जो गोविंद देव जी का अभी जहाँ पर मंदिर है वहाँ पर तो सिटी पैलेस बनने वाला था। उसके बाद उन्होंने सिटी पैलेस को बदल कर सिटी पैलेस को यहाँ किया और गोविंद देव जी को वहाँ पर स्थापित किया। तो जिस तरह से सिटी पैलेस का पूरा निर्माण हुआ है, स्टोन पूरा अपना जो स्टोन लगा है, मार्बल लगा है, सब कुछ जो कारीगरी लगी है, कारीगर स्पेशल कारीगरों ने बहुत मुश्किल से बहुत समय लगा सिटी पैलेस को भी पूरा बनाने में।
वैसे ही गोविंद देव जी का भी जो जो इनिशियल मंदिर बना था उसमें भी बहुत समय लगे था, लगा था और पूरा जो अपने पिंक सैंडस्टोन और रेड सैंडस्टोन और येलो सैंडस्टोन जो पत्थर है उससे ही वहाँ पर वो सेम कारीगरी और जो अपने कारीगर जिन्होंने सिटी पैलेस बनाया और जिन्होंने जयपुर की भी उस समय स्थापना की और जो पूरा आर्किटेक्ट्स इन्वॉल्व थे उस समय, उनकी ही प्लानिंग से फिर गोविंद देव जी का निर्माण वैसे ही किया गया।
जी।
समय तो लगा लेकिन बिल्कुल जितना, क्योंकि पैलेस जब बन रहा था सिटी पैलेस और जयपुर जब पूरा बस रहा था उसी समय गोविंद देव जी का भी।
जी। दिया जी, आखिरी सवाल, क्योंकि अब मंदिर की स्थापना हुई, सभी भक्त वहाँ पर रोज़ाना दर्शन भी कर रहे हैं, तो स्थापना के समय कौन सी रीति, कौन सी पद्धति का इस्तेमाल किया गया, कितने दिन में स्थापना हुई?
इसमें तो मुझे लगता है आपको किसी और जो एक्सपर्ट्स रहे हैं अपने उस समय के, स्पेशली जो आर्किटेक्चरल एक्सपर्ट्स हैं उनकी आप अगर पूछेंगे उनको तो शायद पूरी डिटेल तो वही आपको बता पाएंगे। मैं तो आपको यही बताऊंगी कि ये जब पैलेस बना उसी समय जो पूरा, क्योंकि जो सिटी पैलेस और जयपुर की स्थापना जय सिंह जी ने की तो वो भी एक ज्ञानी थे, उनको विज्ञान का बहुत साइंटिस्ट थे, एस्ट्रोनॉमर थे, क्योंकि जंतर मंतर भी वैसे ही बनाया गया।
जी।
तो ये सारे जो अपने प्लैनेट्स की पोजीशंस देख के और सही समय पर क्या हमको काम करना चाहिए, कब हमको इसका फाउंडेशन स्टोन ले करना चाहिए, उसके बाद निर्माण का काम कब होना चाहिए, ये सब चीज़ें देख कर बनाई गई।
जी।
क्योंकि जय सिंह जी एक बहुत बड़े एक एस्ट्रोनॉमर थे, सबसे बड़ी बात।
जी।
उन्होंने जब भी इसका काम शुरू किया तो वो सारी चीज़ें क्या उस समय अपने प्लानिटरी पोजीशंस क्या थी, क्या उस समय किस समय क्या करना चाहिए, वो सब चीज़ें देखकर ही बनाई है। पूरे जयपुर का जो निर्माण हुआ है वो भी उसी हिसाब से हुआ है, सभी कुछ सोच समझ के।
जी।
आज भी जो पुराना शहर है उसको आप देखेंगे तो वहाँ पर जो ड्रेनेज सिस्टम है वो भी पुराना वाला ही है, जो बहुत अच्छी तरह से अभी भी चल रहा है।
जी।
क्योंकि जिस तरह से जयपुर को शुरू में जो फाउंडेशन दिया गया जयपुर का, स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन था, और उस समय ये सब चीज़ें देख कर कि इतनी बड़ी पॉपुलेशन आज जो जयपुर की है उसको भी वो फाउंडेशन सपोर्ट कर रहा है।
जी।
ड्रेनेज सिस्टम, सड़कें आप देखिए परकोटे की अभी भी इतनी चौड़ी सड़कें हैं, इतनी सुंदर है।
जी। अभी भी। जी।
तो ये सब चीज़ें उस समय की जो आप सोच देखें क्या विजन रहा होगा जो आज भी सपोर्ट कर रहा है 300 साल पुराना, वो सब चीज़ें देखते हुए ही बना है जयपुर और बहुत सुंदर है।
जी। जी।
गोविंद देव जी का आपने देखा होगा पूरा परिसर, अब तो कुछ नया निर्माण भी हुआ है वहाँ पर, लेकिन जो पुराना परिसर है बहुत सुंदर है, पूरा कोर्टयार्ड वाला आर्किटेक्चर है और पूरा जयपुर में जैसे बाकी जितनी भी बिल्डिंग्स है उसी के समान वहाँ पर भी बहुत सुंदर आर्किटेक्चर।
जी। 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 अब हमारे दर्शकों को, जयपुर वासियों को, प्रदेशवासियों को, देशवासियों को जन्माष्टमी पर क्या संदेश देना चाहेंगे?
बिल्कुल, सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं और बधाई दूंगी जन्माष्टमी की। सभी दर्शकों को बहुत बहुत जन्माष्टमी की बधाई।
जी, तो ये थी हमारे साथ में सांसद दीया कुमारी, जिन्होंने बताया कि जयपुर का इतिहास कितना प्रसिद्ध रहा है और किस तरह से यहाँ पर उनको स्थापित किया गया, कैसे परंपराएं निभाई गई। तो इस फिलहाल इस वक्त रुख करते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद भी ये कार्यक्रम जारी रहेगा।